असलाम अलेक्ट मजिस तल्बा रेवर एकडमी एजुकेशनल यूटूब चैनल में आप तमाम तल्बा का इस्तिक्बाल है खुशाम दीदे शुरू करते हैं आज का वीडियो फीसा गोरस का मसला पैतागोरस तेरम जो पार्ट फाय हमारा अगर किसी ने अभी तक चनल सब्स् नोटिफेकेशन है वो आप तक पौरण पहुँच जाए तो फास पांच है स्टार मार्क लगावा उसके उपर और यहां पर शकल दी गई है सवाल है सवाल पढ़ता हूं मैं शकल में दिखाए हुए के मुताबिक नुक्ता T मुस्ततिल PQRS यह जो PQRS मुस्ततिल दिया तो देखें T S कहां यह कता है T Q स्क्वेर यह दुसरा कता है उसके अपोजिट उसके बाद is equal to T P स्क्वेर यह कता है और प्लस T R स्क्वेर यह दुसरा उसके अपोजिट का कता है अब आगे खिंड दिया हुआ है शकलों में दिखाए हुए मुताबिक दिखाए हुए के मु जिला A, B बोल सकते हैं, मुत्वाजी हैं जिला S, R के, अब ये दोनो A, B, S, R के मुत्वाजी हैं, तो P, Q के भी मुत्वाजी हुआ, क्योंके मुस्ततिल के मुकाबिल के जिले मुत्वाजी होते हैं, इसलिए इसको यहाँ पर A, B, P, Q के भी मुत्वाजी होगा, और S, R के भी मुतवाजी होगा यह याद रखिए चलिए अब इसको हम साबित करते हैं तो सबसे पहले हम लिखते हैं शकलों में PQRS एक मुस्ततिल है जो हमको सवाल में दिया हुआ था तो हमने उसको लिख लिए इसके सामने जाओ तो दुसरा मुसलस TQB यह मुसलस मिलेगा फिर यहाँ पर एक मुसलस मिलेगा TPA या TAP जो भी बोलना चाहो यह मुसलस उसके अपोजिट एक मुसलस TBR यह मुसलस यह चारों मुसलस में हमको पैथागोरस थेरम लेंगे पीसागुरास का मसला, तो हमारा आसानी से वो साबित हो जाएगा, तो चलिए देखते हैं, पैसागुरास का सेरम लेते हैं, उसके लिए पहले हमको कुछ चीज़ें यहां पर बताने पड़ेगी, वो क्या बताने पड़ेंगी, वो मैं बताता हूं, चलिए शुरू करते हम, देखे कता PS, यह जो कता है, PS, यह मत्वाजी है BR के, क्योंकि PS मत्वाजी है QR के, तो PS BR के भी मत्वाजी हुआ, मस्ततिल के जिलेयां मुकाबिल के मसावी होते है, और चुके यह हम खति नुकात है, तो PS जिसके मत्वाजी होगा, BRB वोही मुतवाजी हुआ Q R K मुतवाजी है तो BRK भी मुतवाजी होगा तो PS मुतवाजी है BRK यह हमने लिख लिया उसके वहला हम लिखेंगे कटा A B तौनदेरण कटा creative अब वहला कटा A B मुतवाजी है SRK सिंपल सी बात है अब ये जो शक्ल दिख रही है आपको ये जो आधी मुसल्लस जो है ये स्वारी मुस्ततिल जो है ये भी एक मुस्ततिल हुआ ठीक है क्योंकि इसके मुकाबिल के जिले मुत्वाजी है तो अभी हम इसको मुत्वाजियूल असला बोल सकते है जो ए एस आर भी जो दिख रहा है आपको यह, इसको मुटवाजी लजला बोल सकते है, जब तक हम को एक जाविय की कीमत 90 दर्जे नहीं मिलती, हम इसको मुस्ततिल नहीं कह सकते अभी हम फिराल इसको मुतवाजी लजला कहेगे, तो यहां पर लिखे मुस्तातिल के मुकाबिल के जिले मुत्वाजी होते है तो ये जो हमने लिखा है A, B और S, R क्योंकि ये यहाँ पर देखिए अब 90 दरजे बताना है हमको तो हम T, A, S देखिए यहाँ पर लिख रहा हूँ है T, A, S ये 90 दरजे है क्योंकि यहाँ पर ये 90 दरजे क्यों है ये हमको यहाँ पर दिया है कि T, A मुस्तकिल के अंद्रून में वाके है और शकलों में A, T, B ये हमखती नुकात है और T, A, S ये भी 90 दरजे होंगा चूंकि ये मुस्ततिल हो चुका है अब मुकाबिल के जिले मुत्वाजी है तो ये 90 दरजे है याद रखिए इसको क्योंकि इसके मुत्वाजी है P, Q के मुत्वाजी A, B है तो जब ये मुत्वाजी है तो ये जाविया 90 दरजे है क्योंकि ये मुस्ततिल का जाविया 90 दरजे है क्योंकि ये नजीरी जाविय है और नजीरी जाविय मसा भी होते है P Q के बाद नजीरी जाविया बनता ये वाला P और A B के पाद नजीरी जाविया बनता ये वाला A तो इसको नाम दिये T A S वो भी 90 दरजे होगा तो यह 90 दरजे क्यों हुआ, मैंने आपको बता दिया, क्योंकि P क्यों मुत्वाजी है AB के, तो यहाँ पर यह जो बानेंगे नजरी जाविय बनेंगे, इसलिए दोनों 90 दरजे होगा, तो यह जो छोटा जो शेकल दिख रही है हमको यहाँ पर, यह आधा मुस्ततील, यह भी जैसे बता है, यह मुस्ततील हो चुका है, ASRB, यह शकल भी एक मुस्ततील है, और आपको पता है, मुस्ततील के मुकाबिल के जिले मुत्वाजी होते हैं, तो हम यहाँ पर लिखेंगे, मुत्वाजुल अजला का एक जाविय नब्बे हो, मैंने अभी थोड़ी देर पहले तो वो मुस्ततील होता है, यह ASRB मुस्ततील क्यों है, उसकी वजे यहाँ पर लिखा है, क्योंकि मुत्वाजुल अजला का एक जाविय नब्बे हो, तो वो मुस्ततील होता है, तो यह जाविय हमने नब्बे बता दिया, तो यह जो है आधी जो शकल दिख रही आपको, यह मुस्ततिल हो चुकी है अब आपको यहाँ पर आसानी से आप उसमें कुछ भी ले सकते हो अब देखिए अगर यह छोटा मुसलस लूँगा है जिसका नाम है TAS तो उसमें तो यह 90 दरजे हमको हासिल हो चुका यहने यह कायमतु जाविया मुसलस हुआ TAS क्योंकि TAS नपे जर्जे यहाँ पर हमने निकाल लिया तो यह कायमतु जाविया मुसलस हुआ तो आप इसको हम लिखेंगे APQB देखिए APQB यह भी उपर का मुस्ततिल है दोनों मुस्ततिल हो गए यह भी मुस्ततिल यह भी मुस्ततिल बड़े वाला भी मुस्ततिल अब यहाँ पर हमको लिखना है AS is equal to BR यह AS is equal to BR जैसे मैंने अभी पताया आपको के ASRB एक मुस्ततिल है और मुस्ततिल के मुकाबिल के जिले मसा भी होती है इसलिए AS बराबर है BRK अब AB भी बराबर हुआ ASR के तो उसको लिखना चाहे तो लिख सकते हैं अभी यहाँ पर बया नमबर एक दी हमने AP बराबर है BQ के यह लिख लिए हमने दोनों के इसका जिला इसका मुकाबिल का जिला इसका मुकाबिल का जिला यह मुकाबिल का जिला तो दोनों जो है वो मसावी हुए इसको बया नमबर दो क्योंकि इसका अभी हमको यहाँ पर काम आने वाला है इसलिए हमने इसको दोनों को ले लिया है देखें फिर से बताता हूँ यह आधा मस्ततिल जो उपर वाला आधा मस्ततिल जो नीचे वाला क्योंकि ये 90 दर्जे साबित हो गया है, ये तो 90 दर्जे पहले से है, तो ये जो आधा ये भी मुस्ततिल हुआ, नीचे वाला भी मुस्ततिल हुआ, तो उसके मुकाबिल के जिले भी मसावी होगे, मुस्ततिल के मुकाबिल के जिले मसावी होते है, अब जैसे मैंने आपको कहा अब आपको मैं थोड़ी से एक हिंड दे रहा हूं कि आपको देखिए ये एक मुसलस पहले भी बताया था ये सामने का एक मुसलस, ये एक मुसलस और ये एक मुसलस जो चार मुसलस आपको नजर आ रहे हैं चारों में आप फिसागोरस लीजिए आपका बहुत आसानी से वो साबित हो जाएगा तो पहले मैंने एक में ले लिया फिसागोरस TAS में इसको नमबर 3 दे दिया अब दुसरा मुसल्स लेता हूँ मैं TBQ उसके सामने वाला देखे A इसके सामने वाला ये मुसल्स नाम देखो आप TBQ ये मुसल्स में आप फिसा गवरस का मसला लेना है तो ये 90 दर्जे है ठीक है? B 90 दर्जे है, हमको मारा पता है और ये जो है, ये हाफ होगा अब ये पूरा नब्बे दर्जे नहीं है क्योंकि इतनी मुसल्स का इतना जावी आया यहां पर तो ये नब्बे दर्जे है ये पूरा नब्बे दर्जे है लेकिन ये इतना हिसा नब्बे दर्जे नहीं है इसलिए ये नब्बे दर्जे है तो इसके मुकाबिल का जो जिला होगा TQ वो वित्र होगा तो वित्र का मुरब्बा यहने TQ square is equal to QB square और TB square दो जिले आपको यह दोनों ले सकते है तो यहाँ पर हम लिखेंगे TQ square देखिए लिखा मैंने TQ square और TB square और BQ square यह वाला जिला तो इस मुसलस में भी आमने पैथागोरस थेरम ले लिया है अब हमको क्या करना है यह मुसलस दोनों बचे है देखिए यह TAP उपर वाला और TBR यह अब इन दोनों में भी फीशागोरस का मसला लेंगे तो बात में लेंगे पहले मैं क्या कर रहा हूँ यह जो दिये हमने number इसको दे देता हूँ number 4 आप number 3 और number 4 इन दोनों की जमा करना पड़ेंगा आप मैं जमा क्यों कर रहा हूँ बच्चो तो साबित करना उसमें देखिए T S square तो यह T S square है TQ square तो यह TQ square है इन दोनों की जम करने पर तो 3 और 4 की जमा करेंगे तो हमको 80 लोंगा T S square यानी ये फिर उसके जमा करेंगे T Q square और इधर वाला T A square A S square देखिए जमा किया इसमें जमा करेंगे T B square और B Q square याने Left hand side की जमा हुई और Right hand side की जमा हुई तो हमको ये एक बयान आसिल हुआ इसको number देंगे हम बया नमबर पांच अब ये दो मुसलस में मैंने पैतागोरस थिरम लिया था और इसको यहाँ पर दोनों जमा कर दिया था अब इसी तरह जैसे मैंने यहाँ पर किया अब TAP लेना ये मुसलस और TBR ये दोनों मुसलस जो लेना है और उनमें फीसागोरस का मसला लेकर दोनों की जमा कर देंगे तो हम लिखेंगे यहाँ पर TAP देखेंगे यह मुसलस का नाम लिखा मैंने और उसमें फीसागोरस का मसला लेंगे तो लेते हैं हम फीसागोरस का मसला तो कि यह 90 दरजे है यह वाला जाविया ये तो इसके सामने वाला TP जो है वो वित्रो हुआ तो हम लिखेंगे TP स्क्वेर इस इक्वल टू TA स्क्वेर इस प्लस AB स्क्वेर ये लिख लिए हमने ये फीसा गवरस का मसला आचुगा पैतक गवरस थेरम इसको नंबर हम देंगे 6 अब ये मुसलस हो गया ये वाला लेंगे TBR तो लिखते हैं उसका नाम TBR में फीसा गवरस का मसला अब ये B जो है नप्वे दर्जे है तो इसके सामने वाला वित्रोवा TR तो लिखेंगे TR स्क्वेर इस इक्वल टू TB स्क्वेर प्लस BR स्क्वेर और इसको नंबर साथ देगे तो उम्मिद करता हूँ बच्चो 4 मुसलस मैंने स्टार्टिंग से आपको बताया है ये 4 मुसलस में आपको फीसा गवरस का मसला लेना है अब ये बयान नंबर 6 और 7 की जमा करेंगे तो 6 और 7 की जमा करने पर तो इन दोनों की जमा होगी और इन दोनों की जमा होगी तो TP स्क्वेर प्लस TR स्क्वेर TA स्क्वेर प्लस AP स्क्वेर TB स्क्वेर प्लस BR स्क्वेर ये हमारे पास बयान नंबर कितना आया देखिए 8 आया इसको बयान नमबर 8 दे रहा हूँ अब मैंने क्या क्या यह देखिए ऐसे ही है ये भी ऐसे ही है मैंने सिफ क्या किया AP square के जगा BQ square लिख दिया अब बोलेंगे सरे कहा से आया तो आप बयान नमबर 2 में देखिए AP is equal to BQ तो AP square के जगा मैंने BQ square लिख दिया यहाँ पर बयान 2 में हमने इसको बताए थे कि यह दोनों मसावी है अब TB square के जगा इसे ही है लेकिन BR square के जगा मैंने AS लिख दिया यहाँ पर बयान नमबर 1 में भी है BR की जगा AS लिख दिये तो ये बयान no.8 बन गया अब 5 और 8 को आप गौर से देखिए देखिए, right hand side देखिए सिदे आद के तरफ, ta square है, ta square है as square है, as square है tb square है, tb square है bq square है, bq square है जब ये दोनों मसावी है तो ये दोनों भी मसावी हुए सबजना है, मैंने क्या बता है आपको बयार no.5 में, right hand side equal है, इधर के right hand side से देखिए, ta, ta bq, bq, as, as और tb, tb, yे सबका square is equal to, ये दोनों मसावी है ta square, tb square, bq square as square, ये मसावी है तो ये left hand side भी मसावी है उसको लिख दीथिए, ta square plus tq square बराबर tp square plus tr square ये आपका साबीत हो गया ये ही हमको साबीत करना था बच्चो तो उम्मिद करता हूँ बच्चो ये वीडियो आपको पसंद आया होगा पसंद आया तो like कीजिए और चैनल को subscribe कीजिए और वीडियो को दुसरे बच्चों में share कीजिए जजाक अलाओ तालाओ खैर